कुछ नए फिचर्स के साथ में आज हम आपको दिखाने जा रहे है होंडा की जो है बिए 6 वर्येंट में डिवो यह वर्जन अपडेट हुआ है तो आज हम आपको डिवो जो है बिए 6 वर्जन इसके बारे में आपको रिव्यू देने जा रहे है तो स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने चैनल टुकु टॉक में और ऐसे वीडियो अच् लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल का आइकॉन भी दबाने के लिए मत बूलिएगा तो चलिए कुछ बेसिक से फिचर्स के साथ में हम आपको यह होंडा की जो पीजिक्स वर्जन जो है डिवो इसके बारे में हम आपको बताना चाहते है इसकी जो बाड तो जैसे कि हम आपको पताना चाहते है कि यह जो वंडा की जो डिवो है बेसिक्स वेरियंट तो इसमें दो वर्जन लॉंच होए एक डिलेक्स है और यह स्टैंडर मॉडल है दोस्तों तो डिलेक्स से जो फंक्शन है दोनों में जो डिपरंस है हम आपको यहाँ पर इसमें यह लैंप जो आता है यह जो मेंटर कंसल है तो मेंटर कंसल के बारे में हम आपको बताना चाहते है तो यह जो स्टैंडर्ड जो वेरियंट होता है उसमें यह आता है एनलोग मेंटर कंसल आता है वही दूसरी और यह पूरी तरीके से डिजिटल मेंटर कंसल आता है दोस्तों तो उसके बाद में हम उसका जो मश्चचर जो आता है तो यह डिलक्स में आता है यह स्टेंडर विरेनि नहीं आता है क्योंकि इसमें जो दिया गया haiसे यह एवी टो लेम तो LED पोजिशन लेम जो है देखिए यह जो है बहुत ही आकर्शक यहाँ पर दिखता है तो यह इसको LED पोजिशन लाम बोलते हैं और यह जो है कि फोड़ा सा लगता है कि यहाँ पर भी है यह होंडा की बैजिटिंग के साथ में यह होंडा का जो एंबलेम है तो यहाँ पर यह थोड़ा सा कोशिश की गई है यह देखिए दोस्ते उसके बाद इसमें जो है पीजी एम यह फाई जो है यह फाई मतलब फिवेल इंजेक्शन सिस्टीम दोनों पीजिक्स स्टेंडर और डिलक्स दोनों वेरियंट्स में यहाँ पर दिया गया ह भी है परम निया है फ्लू में डीनक फाई जय अब करें मतलब स्टैंडर और यानिक्स इस और दिया गया है उसके बाद में देखिए जैसे कि हम आपको यह आगे का चाहर आगे जो मतलों म्तलब बैक्रोंस watches स्टैंडर्स готов डिया गया है यहां पर नहीं को डिखाई देता है और यह आप का मढद या तुर बहुत ही आकर शक्सा लगता है यह जो अपको दिखाना चाहता और में चल में इसे न्रीम का में और 15 की यह आपणKK कहला है और जो दोनों फिल विल दी commitment है एक। के साथ में आते हैं मेरे दोस्तों और जो बेसिक सा जो फंक्शन है जो बेसिक सा जो डिफरंस है दोनों विर्याट में तो यह है कि यह जो इसका रिम का जो कलर यह ब्लैक है वही दूसरी और जो डिलक्स वेरियंट है उसमें यह गोल्डन कलर का दिया गया है और शायद यह इ कि यह को दिखाई देता है वही दूसरी और जो स्टैंडरड जो एक्सटरनल मिलते हैं मतलब हमको सीड से उतरने की यहाँ पर जरूरत नहीं है दोस्तों पीछे की और यहाँ पर जो लीड है यह खुल जाती है और हम यहाँ से अपने स्कूटर को करा सकते हैं तो मेरे पैरे दस्तों यह जो है डिलक्स और स्टेंडर दोनों में एक डिप्रस एक कद ऑस से आपकर यहाँ यहा पर हमको हम को से रीडिव Fl Oliv Kris can क्या होता है दोस्तों, जैसे कि हमारी bike, scooter या bike हम लेकर घूमते हैं, तो particular km के बाद में यह तो फिर यह 2 यह 3 मैंने जो वैलेटी होंगी, उसके बाद में हमको अपने bike की regular ये scooter की regular servicing करा नहीं पड़ती है, तो इसके लिए हमको यह जो कभी-कभी याद नहीं होता है तो यह जो है वाइक है इसका डलक्स बैर दो दूसरी और सटैंडर वेरियेंट मेट साइडी स्चैंडेंडिकेटर णहीं दिपता है तो साइड स्टैंड distracted मतलब वह थो देखे जैसे कि मैंने साबी सिटैंड यहाँ पर on किया हुआ हुआ है तो यहाँ पर हमको कि सारे स्टैंड और यह और रहने के बाद हमें в तो यह तर्निंग के वक्त हमारा एक्सेट होने के चांसे ज्यादा होते हैं इसलिए सुरक्षा पिचर की सुर्क्षाद के हीतो यह बहुत ही अच्छा सा फिचर से यह जो है ऎक्राफिक्स ऑप्री तरी तरीके से चेंज किया गया है तो आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे कि होंड़ा इको टेकनोलोजी बेसीक्स वेरियंट उसके बाद में यह जो है ESP याणि Ε Derek Smart Powers System तो और जो सपेंशन दिया गया है दोनों में तो आप यहाँ पर पीचे से देख सकते हो एक ही सँपेंशन दिया गया है और यह जो है 3-step adjustable suspension हमको दोनों विर्यज में दिखाई देता है और दोनों में यहाँ पर आगे की डौ्ट मोर्ड ब्रेकिन दिएर हम सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब करने हैं विश्थ के लिए यह ते की लिए हुआ हेवी लगती है दोस्तों यह भी हेवी लगता है और पर फूरेस्ट्ट्टक to सब्सक्राइब यहाँ प्रेस्ट के उटाइं सब्सक्राइब होती है जिसक्राइब लिएक पर ऋचिंज के घे यहाँ पर जो मोटार अगरे स्टाटर आगे दी गई है यहाँ पर अंदर और जो इसका यह थोड़सा एंग हां साब यहाँ पर हमको दिखाई देता है मेरे लेस्टम हो---- दोफर से में आपको दोस्तों इस का टेल पॉर्शन दिखाते हैं तो यह जो है यहाँ पर हमको जो ग्रैब हैंडल जो है यह भी औरेंज कल मिलते हैं और होंडा की जितनी भी स्कूटर में ने देखिए उनका जो है यह जो फिवेल रिफिलुएंग का जो टैंक है तो यह टैंक जो है यह पीछे की ओरी ज्याद अरे जो टैल पॉर्शन ने जो ब्रेक लाइट और इंडिकेटर लाइट यह एखिया गया है यहाँ पर यह चोटा सा रिफिलेक्टर यहाँ पर दिया गया है और यह जो पीछे है यह वनडा की ब्रेजिंग के साथ में और नम्बर प्लेट के लिए यहाँ पर जगा तो दे की फिनिशिंग अलग तरह से यहां पर हमको दिखाई देती है और साथ यहां पर ब्लैक टोजिंग जो है एंजिन का यह अच्छा यहां पर बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है लुक भी इसका बहुत ब्यूटीफुल लगता है और यह है सैड पैनल एक फूट्रेस के साथ मे जो की है रबर का यह देखिए दोस्तों तो चलिए अब हम इसके स्विचेस और इंडिकेटर्स के बारे में बात कर लेते हैं तो यह जो है दोस्तों मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ यह स्टैंडर वेरियंट है जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो ब्रेक ब्रेक क्लच और एक्स लिटर यहां पर बहुत ही अच्छी तरुके से यहां पर एड्जस किया गया है यह रबर की घ्रीप हमको यहां पर मिलती है बहुत ही कंपर्टेबल लगता है पकड़ने में इसको और यह इंजिन स्टाट स्टॉप स्विच के साथ में यह जो है इसके साइड ग्ल कि अपर डिपर भी आप से होता वैख पास भी यह सी होता है तो इसलिए इसको इंटिग्रेटर पास पहलने स्टिन भी कहा गया है यह जो है इंडिकर्टर के स्वीच है साधी सा around का स्टेश में इंजिनन स्टाट्स स्टॉप स्टीच यह मिटर कंसोलो इंच नलो इसके की की बटन में दिया हुआ है तो 41 लॉकिंग सिस्टिम देखने के लिए आप उस पर क्लिक करिए गा तो इसका जो स्टोरेज है तो हम इसके स्टोरेज के बारे में भी थोड़ा से शॉट में बात कर लेते हैं तो दोस्तों जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं यह होंडा की दिखाना चाहते हैं देखे हमारे जो डॉक्यमेंट्स वगर है जो है यह तो चोटी मोड़ी चीज़ें हम यहां पर मोबाइल भी रख सकते हैं और उसके बाद में इस स्टैड में भी यहां पर एक चोट असा स्पेस दिया गया है यहां पर हमारी कीज वगर हम यहां पर काईरी थाने के लिए यहाँ पर भी करते हैं और यहां पर हो थाई पर लिख के निचे आंधर निशिचे biggeron रख ढ कर ला सकते हैं तो बहुत बार मुझे लोग पूचते हैं इस पर ग्यास का सिरंडर बैठेंगा या नहीं बैठेंगा ऐसा मुझे कॉमेट्स में पूछा जाता है तो मेरे पैर दूस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं यहाँ पर ग्यास का सिरंडर पानी की बोटल वगरा पानी का जो बड़ा बाटला रहता है वो भी यहाँ पर आरम से बैट सकता है और यहां पर आप उसको क्यारी कर सकते हैं इतना तो स्पेस इस स्कूटर में हमको यहां पर दिखाई देता है और इसकी जो बैटरी है यह जो स्पेस है इस स्पेस के अंदर यह बैटरी रखी गई है तो चलिए अब इसके मालेज के बारे में हम बात कर लेते हैं स्कूटर में तो इसका जो मायलेज है लग बख 55 55-60 की किलिमेटरns तक आपको मिल सकता है औ और इसकी जूफ्यल-कैक कपसिटी है ये है आप ध्री लिटर की की हमको यहाँ पर क्पस्ची मिलती है और आपको जो इस मोЭटकी मेलने we야 कर दोस्टो तो मैं आपको इसमें जो है पर दिखा यहां पर दिखा देता हूँ जैसे कि आप some आप देखेंगे में सब्सक्राइब है कि लिए जब जैसे कि मैं कि स्लोपी इरिया पर जाते या तो फिर हम स्लोप पर चड़ते हैं तो उस वक्त कभी कभी क्या होता है गाड़ी हम लगाने के बाद में गाड़ी थोड़ी सी पिछे हो जाती है पिछे आ जाती है तो ऐसा ना हो इसके लिए यह ब्रेकिंग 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 में लॉक दिया गया है कि यह सर है उन्होंने यह इसी दिया आप को इसला प्राइड गुमा 갔 ए कमेंगा नहीं ये पूरी तरहें कैसे लॉक हो चुका है झिए यति यह mm हम कार में जो फंक्शन देखते हैं हैंडब्रेक की तरह या पर वर्किंग करता है तो यह फंक्शन भी बहुत सारे स्कूटरों में एड कराया गया है अभी जैसे कि उसको हम अगर ऑनलॉक करेंगे तो यह स्टेपनी यहां पर गुमने लग जेंगी तो चलिए हम आपको दिख हम कार के तरह यहां पर हमको देखने के लिए मिलता है यह बहुत अच्छा फिचर मुझे लगा दोस्तों स्कूटर में क्योंकि बहुत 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 है से हो जाते हैं कि गाड़ी पीची-पीची की और यह तो फिर आगे की ओर चली जाती है तो शायद हम स्टार्ट करने से पहले इसा हो जाता है तो बहुत सारी परिशनियों का सामना करना पड़ता था लेकिन इस पीचर की बजट से भी हमको यहां पर अच्छे सी फैसिलिटी मिलती है तो दोस्तों यह जो है होंडा की जो बेसिक्स वेरियंट जो होंडा की डिवो है यह हमको प्रोवाइट की है जैजराराम होंडा की ओर से जो कि है शादा में स्थीत और हम इसके लिए ठैक्स करना चाहेंगे जो है जैजराराम होंडा के आउनर स्री महेंदर जी पटिल और यहां के जो सेल्स मैनेजर है स्री रंचोड जी पटिल हम दोनों का ठैक्स करते हैं तो मेरे पैर दूस्तों आ अगर आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे रिव्यूज देखने हैं स्कूटरों के या तो फिर मोटर साइकलों के तो इसके लिए मेरे चैनल को आप लाइक शेयर सस्क्राइब करिएगा साथ के साथ उसका जो बाजू में बेल आइकॉन होता है उसको दबाने के लिए भी मत बू स्कंथै को पर फिर मोटर साथ के साथ की लगय को इसकर छप